श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 5 जनवरी को शुक्रवार का बहुत ही विशेष दिन है। विशेष ये इसलिए है क्योंकि इस दिन लक्ष्मी नवमी का बहुत ही प्यारा सा दिन है और अगर आपको अपनी घर में, अपनी फैमिली में खुशियों को और लाना है ना, तो ये वीडियो आपके लिए है। बस आपको लौंग का जोड़ा लेना है, छोटा सा उपाय करना है। जितनी भी स्त्रियां मेरी बहनें इस उपाय को देख रही हैं, आपको अपनी फैमिली के लिए इस उपाय को ज़रूर से ज़रूर करना होगा, ठीक है। समझने की कोशिश करेंगे। अगर इस उपाय को आप करते हैं तो आपकी परिवार में कैसी भी कोई भी प्रॉब्लम आती है ना, वो आना बंद हो जाएगी। आपका पूरा परिवार हमेशा खुश होगा, ठीक है। समझते हैं इस उपाय को। उसके लिए जैसा कि मैंने लिखा था स्क्रीन पे, हमें लेना होगा लौंग का जोड़ा। तो जोड़ा मतलब हो गया दो लौंग के जोड़े का मतलब है कि हमें चार लौंग लेने होंगे, ठीक है। ले लिया चार लौंग आपने। साथ ही साथ आपको लेना होगा दो कपूर के भी टुकड़े, है ना, जो गोल वाली आती है या फिर जो चिपटी वाली आती है, कोई सा भी ले सकते हो। दो कपूर लेंगे और एक दीपक लेना, इस तरीके से मिट्टी का दीपक लेना और इस मिट्टी के दीपक को चार लौंग और दो कपूर को लेके आप किसी भी मंदिर में जा सकते हैं। किसी भी मंदिर का मतलब किसी भी देवी के मंदिर में चले जाओ, किसी भी देवता के मंदिर जा सकते हो, भगवान हनुमान जी के मंदिर चले जाओ, विष्णु भगवान, राम भगवान, या फिर हमारे महादेव के मंदिर में जा सकते हो, है ना। जिस भी देवी देवता के मंदिर में आप गए हो, उनकी जो भी पूजन पाठ आपको करनी है, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी कर रहे हो, आपको क्या करना है, जब पूजन करके आप बाहर निकलें, ठीक है, तो उनकी चौखट पे, चाहे इस साइड में या फिर इस साइड में, किसी भी देवी देवता के मंदिर में उस दीपक को, मिट्टी वाले दीपक को रखेंगे, उसके अंदर दो कपूर डालेंगे, चार लौंग डालेंगे और आपको यह कामना करते हुए जलानी है कि हमारी फैमिली में इस तरीके से संकट आते हैं। अब वो संकट चाहे धन को लेके हो, मनोकामना को लेके हो, बीमारी को लेके हो, लड़ाई को लेके हो, ये आप ही जान सकते हो। तो आप अपने घर के संकट का स्मरण करते हुए आप उसको जला देना। जैसे ही आप जलाओगे, आप जिस कामना से जलाओगे वो आपकी विश पूरी होगी, मनोकामना पूरी होगी और लड़ाई झगड़े तो घर से हमेशा के लिए ख़त्म होंगे। नेगेटिव एनर्जी कभी भी आपके घर में प्रवेश नहीं करेगी। ये होता है दो लौंग के जोड़े का उपाय। बहुत ही स्पेशल दिन है, लक्ष्मी, गुप्त लक्ष्मी का दिन माना जाता है, जो शुक्रवार के दिन नवमी पड़ती है ना। करिएगा इस उपाय को, जिससे आपका परिवार, आपकी फैमिली हमेशा खुश रहे, ठीक है। समझे आप मेरी बात को ना। चलो, तो पहले उपाय की बात आ गई है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, और ये दूसरा उपाय आपको करना होगा लाल फूल से, है ना। अब कोई ज़रूरी नहीं कि जो लाल फूल मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ वही लाल फूल लो, अगर ये वाला मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है ना। देखो हमारे साइड में इसको बोलते हैं गुड़हल का फूल। कौन सा? गुड़हल का। आपके साइड में इसे कौन सा फूल बोलते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो ऐसे वाला फूल लेना, एक लाल फूल।
और आपको क्या करना है, उसको उसको लेकर के किसी भी देवी के मंदिर में जाएंगे प्रदोष काल में। सुबह के टाइम नहीं जाना है, शाम के टाइम पे प्रदोष काल में जाना। घी का दिया लंबी बत्ती का, सबसे पहले पहुंचते ही घी का दिया लंबी बत्ती का लगाएंगे। लगाने के बाद में जो आपके पास में एक लाल फूल है ना, जो भी लेके आए हो वो माता के चरणों में समर्पित करेंगे। अब यहाँ पे जो नाम लोगे माता का, वो आपको माता प्रसूति का नाम लेना है। कौन सी माता? माता प्रसूति के स्मरण करते हुए माता के चरणों में समर्पित करना है ना। जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार है, परेशान है, उस बीमार इंसान का नाम गोत्र बोलेंगे, हाथ जोड़ करके माता से विनती करेंगे, ये फूल मैं आपको समर्पित कर रही हूँ या फिर कर रहा हूँ, हमारे घर का ये इंसान है, बहुत दिनों से बीमार है, आप इसे ठीक कर दें, प्रार्थना करना। और उसके बाद में उस लाल फूल को यहाँ से उठाना। जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार रहता है, अगर आप खुद बीमार रहते हैं, उपाय कर रहे हैं, तो माता के चौखट पे ही बैठ करके उस लाल फूल को माता प्रसूति का स्मरण करते हुए खा लेना। बट अगर ये उपाय आप किसी और के लिए किए हैं तो उस लाल फूल को घर पे लेके जाएं और माता प्रसूति का स्मरण करते हुए उस बीमार इंसान को उस लाल फूल को खिला देना। आप यकीन मानिए उसका जो बीमारी होगी, चाहे वो कितनी भी पुरानी बीमारी हो, कितनी भी बड़ी बीमारियां होंगी, वो धीरे-धीरे ख़त्म होना स्टार्ट कर जाएंगी। और जो मेडिसिन वो खाता है, दवा खाता है, वो इंसान, उसको दवा भी असर करेगी। लेकिन एक यहाँ पे छोटा सा आप लोग के लिए मैं बात बता रहा हूँ कि अगर आप कोई भी डॉक्टर को दिखा रहे हो तो बिना उनकी सलाह के कोई भी दवा बंद नहीं करेंगे, उपाय भी करेंगे और दवा भी खाएंगे, समझे आप। चलो, तो दो उपाय की बात हो गई है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। काफ़ी लोगों का ये था कि भैया हमें आपसे फ़ोन पे बातें करनी है, तो नीचे देखो एक ज्वाइन का बटन आ रहा होगा, आप चाहें तो ज्वाइन करके भी मुझसे फ़ोन पे बातें, वीडियो कॉल पे बातें कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक पे भी मुझसे बातें कर सकते हैं, जिसके लिए सर्च करना होगा thenaturalplanet 108, ठीक है। चलो अब समझते हैं इस तीसरे उपाय को। उपाय को अब ये समझो कि भैया एक बात बता दो, इस तीसरे उपाय के बेनिफिट क्या होंगे, फ़ायदे क्या होंगे। इसके दो फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा तो ये है कि ये बीमारी के लिए होगा, है ना, और दूसरा फ़ायदा तो ये होगा कि अगर आपके घर में कोई भी इंसान बहुत नेगेटिव थिंकिंग का है या फिर उसको नज़र, टोने, टोटके ऐसे मतलब हाई टाइप के बहुत ज़्यादा लगते हैं, आप परेशान हो कि एक दिन ये इंसान ठीक रहता है, दूसरे दिन फिर चिल्लाता है, लड़ाई करता है, क्या ही हो जाता है इसे, तो आप इस उपाय को करके देखना, ठीक है। कल है शुक्रवार की नौवीं तिथि, बहुत विशेष दिन है, करिएगा इस उपाय को। यहाँ पे स्क्रीन पर देखो एक दीपक दिख रहा है जलता हुआ, जिसमें चार लौ आपको दिख रही हैं, तो आपको भी इसी तरीके से चौमुखी दीपक लेना है ना, चौमुखी, चौमुखी दीपक लेना, जलाना अभी नहीं है। इस चौमुखी दीपक के अंदर आपको डालना होगा सरसों का तेल। कौन सा? सरसों का तेल डालना।
और उसके बाद इस दीपक को किसी थाली में रखोगे, ऐसे थाली या फिर प्लेट आपके घर में हो उसमें रखेंगे। रखने के बाद में आप इन चार की चारों बत्तियों को जला देना। जला दिया। जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार हो या फिर जो भी व्यक्ति आपके घर में क्रोध करता है, गुस्सा करता है, जिसे नज़र टोने टोटके जिस इंसान को बहुत ज़्यादा लगते हैं, उस इंसान का नाम और गोत्र बोल करके उस इंसान के ऊपर से आप उस दीपक को घुमाएंगे 21 बार, सर से लेकर के पैर तक 21 टाइम्स आपको घुमाना होगा। कितनी बार? 21 बार। घुमाने के बाद में आप उस दीपक को अपने घर का जो मेन गेट नहीं होता लोहे वाला, उस लोहे वाले गेट के पास में आपको किसी भी साइड में नरसिंह भगवान का स्मरण करना है। किसका? कौन से भगवान? नरसिंह भगवान का स्मरण करते हुए उस दीपक को वहीं चौखट पे रख देना। जो इंसान की बीमारियां होंगी या फिर कोई भी इंसान आपके घर में नेगेटिव थिंकिंग वाला है, बहुत गलत विचारों वाला है, उल्टा सीधा सोचता है, सभी के बारे में गलत सोचना, चिल्लाना, मारना पीटना, लड़ाई झगड़े, ऐसी कंडीशन है उस इंसान की ना, तो वो बीमारियां या फिर उसकी वो हैबिट ज़रूर छूट जाएगी। ठीक है, एक बात आपको और बता दूं, काफ़ी लोग ये भी कहते हैं भैया हमने इतने सारे उपाय हम करते हैं, हमें कोई बेनिफिट नहीं होता। देखो मेरी बात ध्यान से सुना करिए। ऐसा होता है कि जैसे मान लीजिए कि आप एक कोई मेडिसिन खाएं, किसी किसी को एक रुपये वाली दवा भी काम कर जाती है तो किसी को दस रुपये वाली टैबलेट भी काम नहीं करती। ये डिपेंड करता है कि किसको उपाय कैसा काम कर रहा है या फिर किसने कितनी श्रद्धा, कितनी भक्ति और कितने विश्वास के साथ उपाय किया है। तो आप कभी भी ज़्यादा सोचा मत करो, कोई भी उपाय करना हो उसको बहुत मन से किया करो और ये सोच के किया करो ये उपाय हम कर रहे हैं तो ये उपाय ज़रूर काम करेगा। ठीक है, नेगेटिव थॉट के साथ उपाय करोगे तो बहुत रेयर रहेगा कि काम कर पाए, या फिर हमेशा अपना फ़ायदा भी नहीं देखना चाहिए। ठीक है ना, चलो तो तीन हो गए हैं। एक और स्पेशल उपाय की बात कर लेते हैं जो कि इस वीडियो का आखिरी उपाय है, चौथा उपाय। और ये उपाय मैं आपको बता दूं होगा धन संपदा के लिए। किसके लिए? माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में नहीं होता तो उसके लिए करना। उसके लिए आपको लेना होगा इस तरीके से मिट्टी का दीपक। कोई ज़रूरी नहीं कि आप नया दीपक लो, आपने जो दीपावली में दीपक इस्तेमाल किया था वो दीपक अभी आप ले सकते हो। ठीक है, वो लेना। साथ ही साथ आपको उस दीपक को लेके पहुंच जाना है कहाँ पे, आंवले पेड़ के नीचे। अब इस उपाय में सबसे अच्छी बात क्या है ना कि अगर आंवले का पेड़ आपके घर में गमले में आपने लगा रखा है तो वहाँ पे भी उपाय कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले क्रम समझना, नियम समझना। जो आपके पास में दीपक है उस दीपक को घी का दिया लंबी बत्ती का, शुक्रवार के जिस दिन नवमी पड़ती है उस दिन आंवले पेड़ के नीचे शाम के टाइम पे प्रदोष काल में माँ लक्ष्मी का वास आंवले पेड़ के नीचे माना जाता है, है ना। तो आपको क्या करना है, घी का दिया लंबी बत्ती का लगाएंगे। लगाने के बाद में आपको इसी आंवले के पेड़ की सात परिक्रमा करनी होगी। कितनी परिक्रमा करोगे? सात परिक्रमा करना। और उसके बाद लौट करके आएंगे, हाथ जोड़ करके आप माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करेंगे कि हमसे जो भी गलतियां हुई हों आप हमें माफ़ कर दें, हमारे घर में धन संपदा को लेके बहुत प्रॉब्लम है, आपका वास नहीं है, कर्ज भी बढ़ते जा रहे हैं, आप किसी भी तरीके से हमारी समस्या को ख़त्म करें। अपने अकॉर्डिंग प्रार्थना कर लेना और चुपचाप घर चले आना। इस पूरी वीडियो में हम लोगों ने चार उपाय की बात कर ली है।
जो उपाय आपकी फैमिली के लिए, आपके परिवार के लिए बहुत अच्छे हों, तो इस लक्ष्मी नवमी के दिन इस उपाय को करके देखिएगा, आपकी लाइफ खुशियों से भर जाएगी और आपका पूरा परिवार हमेशा खुश रहेगा। ठीक है, कोशिश की है अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। कुछ पूछना हो तो आप यहाँ पे भी नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वरना इंस्टाग्राम या फिर व्हाट्सएप तो है ही। बाकी अगर आपको चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब करना। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।